अस्सलाम वालेकुम आज मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ chicken matar pulao बनाने की रेसिपी। बहुत ही मज़ेदार, एकदम खुशबूदार, फ्रेगरेंट ही पुलाव बनता है। खाकर बस आपका दिल खुश हो जाएगा, बहुत ही मज़े का बनेगा। चलिए इसको बनाना शुरू करते हैं।
तो chicken matar pulao बनाने के लिए सबसे पहले एक पैन लेंगे। इसमें हम आधा कप यानी कि 125 ml के करीब तेल गरम कर लेंगे। कुछ साबुत गरम मसाले डालेंगे इसमें। एक टीस्पून सफ़ेद ज़ीरा, आधा टीस्पून काली मिर्च, पाँच छः लौंग, एक बादियान का फूल, दो इंच का दालचीनी का टुकड़ा, एक बड़ी इलायची, चार पाँच छोटी इलायची, एक जावित्री का फूल और एक तेज़पत्ता। ये साबुत गरम मसाले हम तेल में डालेंगे और इनको हल्का सा क्रैकल करेंगे। खुशबू रिलीज़ हो जाएगी इससे तेल में गरम मसालों की। अब हम डालेंगे इसमें एक large प्याज, जो कि तकरीबन थ्री बाय फोर कप के करीब है। और यहाँ पर हमें प्याज को हल्का गोल्डन हो जाने तक फ्राई करना है। बहुत ज़्यादा गोल्डन नहीं करेंगे, ज़्यादा प्याज का रंग बदल जाएगा तो फिर जो हमारा पुलाव है वो भी थोड़ा सा डार्क कलर का हो जाएगा। और अब हम डाल देंगे इसमें चिकन। तो आधा किलोग्राम मैंने चिकन लिया हुआ है और थोड़ा सा चिकन को भून लेंगे। इतना भून लेंगे कि चिकन जो है अपना कलर चेंज कर दे, थोड़ा सा ऑफ वाइट हो जाए। जब इस तरह से चिकन ऑफ वाइट हो जाएगा, हमें डालना है इसमें बाकी की चीज़ें। तो हम इसमें एक टेबल स्पून लहसुन और अदरक का पेस्ट डाल देंगे, एक टेबल स्पून नमक, एक टीस्पून garam masala और एक टीस्पून धनिया का पाउडर डालेंगे। थोड़ा सा भून लेंगे। अदरक लहसुन के साथ भी हम चिकन को तीन चार मिनट के लिए हाई फ्लेम पर भून लेते हैं। जब चिकन भुन जाएगा हम इसमें डालेंगे दही। तो ये आधा कप यानी कि तकरीबन 120 ग्राम के करीब मैंने इसमें दही डाला है। साथ में पाँच से छः हरी मिर्च भी डाल देंगे, बीच से चीरा लगा देंगे जिससे कि बहुत अच्छा फ्लेवर आएगा पुलाव में हरी मिर्चों का। बस दही के साथ दो से तीन मिनट के लिए हाई फ्लेम पर भून लेंगे। और अब इसमें दो मीडियम साइज़ के टमाटर डाल देंगे जिसको मैंने स्लाइसेस में कट कर लिया है। और इसको भी बस एक से डेढ़ मिनट के लिए इसमें चलाते हुए पका लेंगे। और अब हम इसको ढक देंगे। पानी डालने की अभी ज़रूरत नहीं है क्योंकि दही ने काफ़ी पानी छोड़ा हुआ है। और गैस की फ्लेम को धीमा करके तकरीबन हम पंद्रह मिनट पका लेंगे। चिकन हमें सेवेंटी टू एटी परसेंट तक गलाना है, बाकी का जो चिकन है वो चावलों के साथ गल जाएगा। तो यहाँ पर तकरीबन पंद्रह मिनट हो गए धीमी आंच पर चिकन को पकते हुए और चिकन जो है तकरीबन सत्तर से अस्सी परसेंट पक चुका है। तो इस पॉइंट पर अब हमें इसमें डालनी है मटर। तो जितने मैं चावल ले रही हूँ उतनी ही मटर डाल रही हूँ। मैंने दो कप चावल लिए थे तो दो ही कप मैंने मटर डाली है। आप अपने टेस्ट के हिसाब से मटर की क्वांटिटी को रख सकते हैं। और चावल की क्वांटिटी का डेढ़ गुना ज़्यादा मैं इसमें पानी डाल रही हूँ। दो कप मैंने चावल लिए हुए हैं तो तीन कप मैंने गर्म पानी इसमें डाल दिया। जल्दी उबाला जाएगी इसलिए मैंने गर्म पानी लिया है। एक टीस्पून के करीब kewra water भी डाल देंगे और कुछ हरे धनिया के पत्ते डाल देंगे, खुशबू अच्छी आ जाती है हरे धनिया से इसमें। और बस अब हाई फ्लेम पर इसको पकाना है, तब तक पकाएंगे जब तक पानी में अच्छे से खौल नहीं आ जाती है। तो मैंने ढक दिया था जिससे कि उबाल जल्दी से आ गई। जब पानी में उबाल आ जाएगी हमें इसमें भीगे हुए चावल डालने हैं। दो cup basmati long grain rice लिए मैंने, आधे घंटे के लिए भिगोया था इनको मैंने। और चावल डालने के बाद हम इसको मिलाएंगे। वज़न में जो चावल का जो वेट है ना, तकरीबन 400 ग्राम चावल लेंगे।
और बस इसको मिक्स करेंगे। मैंने थोड़ा टेस्ट करा तो मुझे नमक कम लगा तो मैंने एक टीस्पून इसमें नमक और डाला है, यानी कि एक टेबल स्पून प्लस एक टीस्पून नमक का इस्तेमाल किया है। बस मिक्स करेंगे और ढक देंगे इसको और हाई फ्लेम पर इसमें एक उबाल आने का वेट कर लेते हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं चावलों में हाई फ्लेम पर एक उबाल आ चुकी है। तो अब हमें इसको खोलना है और एक बार इसको ऊपर नीचे कर देंगे, एक बार हम चावलों को चला देंगे और बस अब हमें इसको दोबारा से ढक देना है। और अब हम इसको धीमी आंच पर पकाएंगे तकरीबन 10 से 12 मिनट के लिए, या फिर जब तक पका लीजिए जब तक आपके जो चावल है ना वो 100% तक कुक नहीं हो जाते हैं। आप चाहें तो नीचे कोई तवा वगैरह भी लगा सकते हैं जिससे कि चावल सेफ़ रहते हैं, सिक्योर रहते हैं, नीचे नहीं लगते हैं। तो तकरीबन 12 मिनट के लिए धीमी आंच पर मैंने इसको दम किया था और यहाँ पर हमारा बहुत ही ज़बरदस्त chicken matar pulao बनकर तैयार है। बहुत ही ज़बरदस्त, बहुत ही खुशबूदार ये पुलाव बनता है और बनाने का तरीका बहुत ही ईजी है, एकदम क्विकली बन जाता है। तो जब आप इसको एक बार ऊपर नीचे कर दें तो लास्ट में एक चम्मच इसमें देसी घी डाल दें और तली हुई प्याज डाल दें और इसको थोड़ा सा ढक कर रेस्टिंग के लिए रख दें। थोड़े से हरे धनिया के पत्ते में डालें। अब ढक कर आपको बस 8-10 मिनट के लिए इसको छोड़ना है। उसके बाद आप इसको सर्व कीजिएगा। जो चावल है ना उसका जो टेक्सचर है एकदम परफेक्ट हो जाता है। थोड़ा सा रेस्ट दे दिया करिए पकने के बाद। तो अब मैंने इसको 10-15 मिनट का रेस्ट दे दिया था और यहाँ पर हमारा बहुत ही मज़ेदार सा, बहुत ही खुशबूदार सा chicken matar pulao तैयार है। बहुत ही आसान सी रेसिपी है, लेकिन टेस्ट इतना मज़े का है कि बस इसकी खुशबू से पूरा घर ही आपका महकने वाला है। बहुत ही टेस्टी बनता है ये और बहुत ही मज़ेदार बनता है। तो ट्राई कीजिएगा इस रेसिपी को और मुझको ज़रूर बताइएगा आपका chicken matar pulao कैसा बना। आप इसको रायते से या फिर चटनी के साथ सर्व करिए, बहुत अच्छा लगता है। और ऊपर से तली हुई प्याज के साथ भी इसका टेस्ट बहुत अच्छा आता है। तो जब भी आप पुलाव वगैरह बनाएं ना तो साइड में थोड़ा सा बरिस्ता तैयार रखा करें और वो बरिस्ते के साथ आप इसको सर्व करिए, टेस्ट में चार चांद लग जाते हैं। आई होप रेसिपी अच्छी लगी होगी आपको। आप वीडियो कहाँ से देख रहे हैं, कौन सा शहर और कौन सा मुल्क है, कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखिएगा, मुझे अच्छा लगता है आपके बारे में जानकर। Thanks for watching the video. अल्लाह हाफिज़।